कैसे बच्चों सभी लोग? चल रही पढ़ाई अच्छे से चल रही है? पढ़ रहे हैं? देखिए, आज आपका रिवीजन क्लास में चलेगा चैप्टर नंबर फोर से, ठीक है? ट्वेल्थ के फिजिक्स के चैप्टर नंबर फोर जो है gatiman aavesh तथा chumbakatva. इस चैप्टर से आज हम लोग सभी महत्वपूर्ण दीर्घ उत्तरी प्रश्न करेंगे। जितने भी दीर्घ उत्तरी प्रश्न हैं, ठीक है, सभी महत्वपूर्ण हम उसको करेंगे और इसमें से कोई ना कोई एक आएगा कंफर्म। पाँच नंबर का आज आपका क्लियर हो जाएगा बोर्ड परीक्षा 2024 के लिए। पाँच नंबर का आपका पूरा कंफर्म हो जाएगा क्लियर, अगर आप ये क्लास पूरा अच्छे से कर लेते हैं, ठीक है। तो आप ये क्लास आपके लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि जानते हैं बोर्ड एग्जाम में पाँच नंबर आपको दिलाने वाला है, ठीक है। इस क्लास से आपके पाँच नंबर आने वाले हैं कंफर्म। तो देखिए, और वो भी डेरिवेशन हम लोग करेंगे इस चैप्टर में। जानते हैं लॉन्ग क्वेश्चन में डेरिवेशन ही ज़्यादा होते हैं, ठीक है। तो इसमें देखिए, क्लास स्टार्ट करने से पहले आपको बार बार बता रहे हैं कि जो भी दो हज़ार चौबीस के बोर्ड एग्जाम में बैठने वाले हैं वो शिखर बैच 2.0 में, ठीक है, शिखर बैच 2.0 चल रहा है हम लोग का, इसमें वो ज्वाइन हो जाए। जिनको भी अच्छे से पूरे Subject की पूरी तैयारी करनी है, 2024 में बोर्ड एग्जाम देना है, अच्छा नंबर लाना है, वो इसमें ज्वाइन हो सकते हैं, ठीक है। हो सकते हैं क्या, हो जाइए, क्योंकि <coughs> आपको इसमें देखिए क्या है कि अभी से स्टार्ट करके चैप्टर नंबर एक चल रहा है, एक से आपको पूरा पूरे चैप्टर की तैयारी की जाएगी और अच्छे तरीके से कराई जाएगी। डेली लाइव क्लास लेकर, डाउट क्लास लेकर, class notes, online test, study material, ये सभी आपको सुविधा मिलेगा। मतलब जो क्लास का नोट्स रहेगा वो भी पीडीएफ मिलेगा और उसके बाद स्टडी मटेरियल जो बुकलेट होते हैं, क्वेश्चन होते हैं, ये सब भी आपको दिए जाएंगे, ठीक है, ठीक है। तो चलिए देखिए, और देखिए इसमें सिलेबस जब कंप्लीट हो जाएगा, आपका कंप्लीट सिलेबस कराया जाएगा और उसके बाद सभी महत्वपूर्ण प्रश्न कराए जाएंगे। वो भी कैसे कराए जाएंगे, देखिए मॉडल पेपर, गेस पेपर और पिछले पाँच साल के जो पेपर है वो भी पूरा सॉल्व कराए जाएंगे, ठीक है। इसमें ज्वाइन होने के लिए आपको करना केवल क्या है, Alpha Institute Pro एप्लीकेशन है जो कि जनरली आपके प्ले स्टोर पर अवेलेबल है, आप वहां से भी डाउनलोड करके जुड़ सकते हैं, या तो हमारे आप ऑफिस का नंबर है नौ सौ तीस पाँच सौ सतहत्तर तेरह पचहत्तर, इस पर भी आप Call करके जुड़ सकते हैं, ठीक है। तो सोचिए मत, जिनको भी 2024 के बोर्ड एग्जाम में बैठना है, 2024 का बोर्ड एग्जाम देना है, वो इसमें जुड़ जाए और तैयारी करके अच्छा नंबर लाए। इसका देखिए टारगेट है 90 प्लस का, कि हर बच्चे का 90 नंबर, 90 प्लस नंबर आए, उससे कम तो किसी का ना है 90 नंबर से, ठीक है। और इसमें देखिए टोटल आपके कितने टीचर हैं, देखिए देखिए इसमें जो मैम है, देखिए ये सब बायो की तीन मैम आपकी हैं, ये तीनों मैम क्या पढ़ाएंगी, बायो के लिए हैं, ठीक है। और ये देखिए आपके इंग्लिश के लिए है सर, केमिस्ट्री के लिए देखिए दो टीचर हैं, फिजिक्स के लिए दो टीचर, ठीक है, और मैथ के लिए भी दो टीचर, मतलब सभी सब्जेक्ट के दो दो टीचर हैं जो आपको अच्छे से पूरा क्लास भी चलेगा आपका, फिर क्वेश्चन भी करवाया जाएगा। ये नहीं है कि आपका पूरा कराया जाए कि नहीं, सभी टीचर हैं, एक एक मतलब आपका लेंगे पेपर। जैसे फिजिक्स में है फर्स्ट सेकेंड है तो फिजिक्स के लिए दो टीचर दो सब्जेक्ट पढ़ाएंगे, केमिस्ट्री के लिए दो टीचर, मैथ के लिए दो टीचर, ठीक है। तो आप लोग सोचिए मत, बिल्कुल सोचने में समय मत व्यर्थ कीजिए। समय आप अगर ये समय चला जाएगा तो फिर आने वाला नहीं है। बस यही छः मंथ आपके पास है, छः महीने हैं जिसमें आपको तैयारी करके अच्छा नंबर लाना है। तो अगर तैयारी अच्छे से करनी है तो शिखर बैच 2.0 में आप जुड़ जाइए, ठीक है, और अच्छे से तैयारी करिए। चलिए देखिए हम आज का क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन देखिए क्या है, बायो सेवर्ट का नियम लिखिए तथा बायो सेवर्ट के नियम की सहायता से वृत्ताकार लूप के केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात कीजिए। पहले तो हमको बायो सेवर्ट का नियम लिखना है, ठीक है, बायो सेवर्ट का नियम लिखना है। कैसे लिखना है देखिए, बायो सेवर्ट के नियम के लिए देखिए हम एक फिगर बनाएंगे, ठीक है। ये एक देखिए तार है जिसके खंड की लंबाई कितना है, देखिए डेल्टा एल है, ठीक है, कितना है, डेल्टा एल है, ठीक है। और इसमें आई धारा प्रवाहित हो रही है और इसके पी बिंदु पर ज्ञात करना, और ये क्या है, थीटा है, बीच का कोण, ये आर दूरी है, आर दूरी पर बिंदु पी है। तो देखिए जो बायो सेवर्ट का नियम है, बायो सेवर्ट के नियम से हम क्या करते हैं, देखिए किसी धारावाही चालक के किसी बिंदु पर क्या करते हैं, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करते हैं, चुंबकीय क्षेत्र कितना उत्पन्न होगा। यदि ये धारावाही चालक है, इसकी लंबाई एल है, धारा आई है और दूरी बिंदु की दूरी आर है, बीच का कोण थीटा है। तो देखिए बायो सेवर्ट के नियम से हम क्या देखते हैं, देखिए चार नियम है। पहला नियम देखिए क्या देखते हैं हम बायो सेवर्ट का, पहला नियम देखिए हम अभी यहाँ पे लिख देते हैं पहले बायो सेवर्ट का नियम, ठीक है, बायो सेवर्ट का नियम, ठीक है। तो देखिए बायो सेवर्ट का नियम है, तो बायो सेवर्ट के नियम के अनुसार देखिए पहला पॉइंट इसमें क्या है, देखिए कि जो ये इस पर जो चुंबकीय क्षेत्र होगा, चुंबकीय क्षेत्र चालक खंड की लंबाई के समानुपाती होता है, ठीक है। चुंबकीय क्षेत्र चालक खंड की लंबाई के समानुपाती समानुपाती होता है, ठीक है। ये तो इसमें देखिए क्या आ जाएगा, delta B proportional T delta L, समीकरण एक कर देंगे, ये हो गया, ठीक है ना। तो ये देखिए आपका हो गया। अब इसमें देखिए दूसरा पॉइंट क्या होता है, देखिए दूसरे पॉइंट को देखिए हम हिंदी केवल बोल दे रहे हैं, लिखेंगे केवल उसका सूत्र। देखिए चालक में बहने वाली धारा के समानुपाती होता है। दूसरा देखिए क्या है, जो डेल्टा बी होता है, डेल्टा बी प्रोपोर्शनलिटी आई होता है, चालक में बहने वाली धारा के समानुपाती होता है। इसको समीकरण दो कर लीजिए। और तीसरा पॉइंट देखिए क्या है, तीसरा पॉइंट देखिए कि चालक और उस बिंदु को मिलाने वाली रेखा के बीच बने कोण के कोज्या के क्या होता है, सही ज्या के, ज्या के क्या होता है समानुपाती, मतलब डेल्टा बी प्रोपोर्शनलिटी क्या हो जाएगा साइन थीटा। इसको समीकरण क्या कर देंगे तीन। मतलब पहला देखिए लंबाई के समानुपाती होता है, धारा के समानुपाती होता है, तो जो बीच का कोण होता है उसके ज्या के समानुपाती होता है, ठीक है। और अगला पॉइंट देखिए क्या आएगा, देखिए चौथा पॉइंट देखिए ये हमारा आ जाएगा कि डेल्टा बी प्रोपोर्शनलिटी क्या आ जाएगा, देखिए वन अपान आर स्क्वायर, दूरी के वर्ग के क्या होता है व्युत्क्रमानुपाती होता है, दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती। तो इसको समीकरण चार कर लीजिए, ठीक है। देखिए उपरोक्त चारों समीकरण से, तो उपरोक्त चारों समीकरण से देखिए क्या होगा, delta B proportional T I delta L sine theta upon R square, या डेल्टा बी इज इक्वल कितना हो जाएगा, देखिए mu naught upon four pi into I delta L sine theta बटे आर स्क्वायर, ठीक है। ये आपका देखिए बायो सेवर्ट के नियम का सूत्र हो गया, जहां mu naught upon four pi एक नियतांक है और इसका मान क्या होगा दस घाते माइनस सात, दस घाते माइनस सात इसका मान आएगा, ठीक है। दस घाते माइनस सात क्या आएगा, दस घाते माइनस सात, इसका मात्रक कौन बताएगा, जल्दी कमेंट करके बताइए इसका मात्रक क्या आएगा, दस घाते माइनस सात क्या मात्रक आएगा, जल्दी कमेंट करके बताइए। चलिए तो देखिए इसका मात्रक क्या आएगा, न्यूटन प्रति एम्पियर स्क्वायर, ठीक है। ये देखिए हो गया मान। <coughs> तो देखिए ये आपका बायो सेवर्ट का नियम है कि बायो सेवर्ट के नियम के अनुसार किसी चालक के का धारावाही चालक के कारण उत्पन्न जो चुंबकीय क्षेत्र होता है, चालक की लंबाई के समानुपाती होता है, बढ़ने वाली धारा के समानुपाती होता है, बीच के कोण के ज्या के समानुपाती होता है और चालक से बिंदु के बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। सभी समीकरण को मिलाएंगे तो ये होगा और यहाँ नियतांक लगा देंगे, ये इसका मान ये, ठीक है। ये तो देखिए हो गया बायो सेवर्ट का नियम। क्या क्वेश्चन देखिए हमसे पूछा था, बायो सेवर्ट का नियम लिखिए, तो नियम तो हो गया। अब इसकी सहायता से, ठीक है, वृत्ताकार लूप के केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करना है।
तो देखिए इसकी सहायता से जब वृत्ताकार, देखिए ये आपका एक लूप है, ठीक है, ये एक वृत्ताकार लूप है जिसकी त्रिज्या क्या है आपका, देखिए आर है। देखिए माना आर त्रिज्या, आर त्रिज्या के वृत्ताकार लूप में, वृत्ताकार लूप में आई धारा प्रवाहित हो रही है, प्रवाहित हो रही है, ठीक है। देखिए हमने पहले मान लिया कि एक वृत्ताकार लूप है जिसकी त्रिज्या क्या है, आर है, और इसमें आई धारा प्रवाहित हो रही है, ठीक है। अब देखिए क्या करेंगे हम, देखिए इसमें कि लूप के सूक्ष्म भाग, सूक्ष्म भाग डी एल के कारण केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र, चुंबकीय क्षेत्र, केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र कितना आएगा, देखिए डी बी इज इक्वल कितना आ जाएगा, mu naught upon four pi into I D L sine theta बटे कितना हो जाएगा आर स्क्वायर, यही आएगा आर स्क्वायर। अब देखिए हम यहाँ पर देखेंगे कि परंतु जो वृत्त का त्रिज्या के साथ जो स्पर्श रेखा होता है वो हमेशा किस पर होता है, समकोण पर होता है। बीच का कोण कितना आ जाएगा, नब्बे अंश। तो हम देखिए यहाँ पर लिखेंगे त्रिज्या तथा स्पर्श रेखा, स्पर्श रेखा सदैव नब्बे अंश पर होते हैं, ठीक है, सदैव कितने पर होते हैं, नब्बे अंश पर। अतः थीटा बराबर कितना आ जाएगा, नब्बे अंश। तो साइन थीटा बराबर कितना हो जाएगा, साइन नब्बे बराबर एक। तब डी बी इज इक्वल कितना हो जाएगा, mu naught upon four pi into I D L upon R square, यही आएगा।
ठीक है। अब देखिए ये तो एक सूक्ष्म भाग के कारण है, ये किसके कारण देखिए ये हम देखिए निकालें कि इसका एक सूक्ष्म भाग डीएल है, पूरी लंबाई नहीं, एक छोटा सा भाग ये डीएल ले लिए, इसके कारण चुंबकीय क्षेत्र डीबी निकाले हैं। अब साइन थीटा हमेशा थीटा का मान इसमें क्या होगा नब्बे अंश, तो नब्बे अंश रखेंगे तो एक आ जाएगा, तो केवल क्या बचेगा हमारा mu naught upon four pi I D L I D L upon R square. ठीक है, अब हम क्या निकालेंगे देखिए, अब हम संपूर्ण निकालेंगे कि संपूर्ण गोलीय लूप के कारण चुंबकीय क्षेत्र कितना होगा। तो देखिए हम लिखेंगे संपूर्ण लूप के कारण कारण चुंबकीय क्षेत्र, चुंबकीय क्षेत्र। ठीक है, तो देखिए संपूर्ण लूप के कारण जब चुंबकीय क्षेत्र हम निकालेंगे तो क्या आएगा, देखिए बी हो जाएगा, और देखिए इधर हम mu naught upon four pi into I upon R square common लेकर डी एल का क्या कर देंगे समाकलन। डी एल का समाकलन मतलब क्या हो जाएगा, देखिए <coughs> देखिए बी बराबर mu naught upon four pi into I upon R square into L. ठीक है, अब यल क्या है, तार की लंबाई, यल बराबर क्या हो जाएगा परिधि। तो देखिए हम लिखेंगे यल बराबर टू पाई आर, क्या हो जाएगा परिधि, क्या हो जाएगी परिधि। ठीक है, तो देखिए हम रखेंगे B is equal mu naught upon four pi into mu naught upon four pi into, तो देखिए जब क्या करेंगे हम इसमें mu naught upon four pi into क्या है, देखिए आई अपान आर स्क्वायर है, यही मान देखिए आया है आई अपान आर, और यल का मान हम क्या रख देंगे two pi R into two pi R. तो देखिए यहाँ क्या हो जाएगा, पाई से पाई कट जाएगा, टू से टू कट जाएगा और आर से एक आर कट जाएगा, क्या बचेगा B is equal mu naught upon कितना आ जाएगा, देखिए mu naught I upon two R, यही आ जाएगा। ठीक है, ये आ जाएगा। अब देखिए ये आ गया। अब यदि यदि कुंडली में कुंडली में फेरों की संख्या फेरों की संख्या एन हो, तब देखिए बी बराबर क्या हो जाएगा म्यू नॉट एन आई बटे टू आर.
ठीक है, म्यू नॉट एन आई बटे टू आर. तो देखिए इसमें क्या करना है, देखिए कुछ करना नहीं, देखिए ये था कुंडली, देखिए पहले इसके हम सूक्ष्म भाग डीएल के कारण इस पर चुंबकीय क्षेत्र निकाल देंगे बायोसेवर्ट के नियम से, ये आ जाएगा, ठीक है, बायोसेवर्ट के नियम से ये आ जाएगा। अब फिर क्या करना है, देखिए हमको इसके बाद इसमें देखिए थीटा बराबर जो है, थीटा बराबर कितना हमको करना है, थीटा बराबर देखिए हमको नब्बे अंश रखना है, क्योंकि देखिए जो त्रिज्या है हमेशा क्या करते हैं स्पर्श रेखा के साथ समकोण पर होती है, नब्बे अंश के कोण पर। तो हम इसको क्या कर देंगे, नब्बे अंश जैसे ही रखेंगे, देखिए साइन नब्बे का मान एक होता है तो ये हट जाएगा साइन थीटा, केवल ये बचेगा। अब संपूर्ण लूप के कारण निकालेंगे तो इसका समाकलन कर देंगे, समाकलन कर देने पर डीएल का समाकलन एल आएगा। अब एल मतलब तार की लंबाई, तार की लंबाई यही तो है जितना ये तार यहाँ पे मोड़कर बनाया गया है, और इसकी लंबाई परिधि के बराबर होती है, मतलब तार की जो लंबाई है टू पाई आर के बराबर हो जाएगी, टू पाई आर रख देंगे, बस ये आपका आ जाएगा। तो ये देखिए आपका पहला क्वेश्चन हो गया, ठीक है, ये क्या हो गया, पहला क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। दूसरा देखिए ये क्वेश्चन तो देखिए हो गया बायोसेवर्ट का नियम और बायोसेवर्ट के नियम के उपयोग से किसी लूप के केंद्र पर क्या कर किए हम, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात कर लिए। अब देखिए अगला हम देखेंगे क्या क्वेश्चन, देखिए दूसरा क्वेश्चन है, दो समांतर धारावाही चालकों के बीच लगने वाले बल के लिए सूत्र स्थापित कीजिए। दो समांतर धारावाही चालकों के बीच लगने वाले बल के लिए सूत्र स्थापित कीजिए, ठीक है। इसके आधार पर वैद्युत धारा का मात्रक एक एम्पियर की परिभाषा भी लिखिए। मतलब पहले हमें बल का मान निकालना है, फिर एक एम्पियर की परिभाषा भी लिखना है। तो देखिए जब हम बल का मान निकालेंगे तो देखिए इस, इसमें दो तार देखिए, एक पी क्यू है और एक आर एस है, ठीक है। हम मान लेंगे कि एक आर दूरी पर दो तार पी क्यू और आर एस है, इसमें क्रमशः आई वन आई टू धारा प्रवाहित हो रही है, ठीक है। तो देखिए हम ये करेंगे कि माना आर दूरी पर, आर दूरी पर दो तार, दो समांतर तार पी क्यू तथा आर एस हैं, पी क्यू तथा आर एस हैं, ठीक है। क्या तार हैं देखिए, एक पी क्यू है, एक एक आर आर एस है। इसमें इनमें धारा क्रमशः, इनमें धारा क्रमशः देखिए क्या आएगा, देखिए आई वन तथा आई टू प्रवाहित हो रहे हो रहे हैं, ठीक है। दो तार देखिए, एक पी क्यू है और एक आर एस है, इनमें आई वन और आई टू धारा प्रवाहित हो रही है। और देखिए क्या है, जब दोनों धारा एक ही दिशा में होंगी, देखिए जब ये भी धारा ऊपर की तरफ रहेगा, देखिए ये भी धारा देखिए जब किधर रहेगा, देखिए ऊपर की तरफ रहेगा और ये भी ऊपर की तरफ रहेगा। देखिए जब दोनों धारा एक ही दिशा में रहेंगे तो एक दूसरे को आकर्षित करेंगे, ये इसको खींचेगा इसको। लेकिन जब एक धारा ऊपर रहेगा एक नीचे रहेगा, देखिए इसमें देखिए क्या दूसरे कंडीशन में देखिए जब ये ऊपर जाएगा और ये किधर जाएगा नीचे की तरफ, जब दोनों में धारा की दिशा अलग अलग रहेगी तो ये क्या क्या करेगा, प्रतिकर्षित करेगा। क्या करेगा, प्रतिकर्षित करेगा एक दूसरे को, ठीक है। अब देखिए अब हम क्या करेंगे, प्रथम देखिए तार पी क्यू के कारण, तार पी क्यू के कारण आर एस के किसी बिंदु पर, किसी बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र, चुंबकीय क्षेत्र देखिए बी वन बराबर देखिए क्या होगा, देखिए पहले के कारण जब इस पे आएगा तो इस पे बी वन एक होगा, वो चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होगा, तो बी वन बराबर देखिए कितना आएगा, देखिए बी वन बराबर आ जाएगा mu naught upon four pi into two I बटे आर, आई वन बटे आर यही आएगा। अगर यहाँ केवल आई वन करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा, तो ये आ जाएगा देखिए चुंबकीय क्षेत्र आपका। अब देखिए इस, अब हम क्या करेंगे, इसके कारण इस पर जो लगने वाला बल है, ठीक है, अब देखिए तार आर एस पर लगने वाला बल देखिए एफ टू बराबर देखिए क्या होगा, एफ टू बराबर देखिए यह बराबर हम लोग पढ़े, यह बराबर क्या होता है I L B sine theta. तो हम यहाँ पर क्या कर देंगे, देखिए आई टू दूसरे तार में आई टू धारा प्रवाहित हो रही है, एल फिर बी वन फिर क्या हो जाएगा साइन थीटा, ये मान आ जाएगा। अब देखिए हम सबका मान रख देंगे, देखिए आई टू का मान तो आई टू रहेगा ही, देखिए I two L B one का मान कितना है mu naught upon four pi into two I one बटे आर, और साइन थीटा का मान कितना हो जाएगा साइन नब्बे, तो साइन नब्बे की तो वैल्यू एक आ जाएगी। एफ टू बराबर एफ टू अपान क्या हो जाएगा देखिए यल बराबर कितना आ जाएगा देखिए Mu naught upon four pi into two I one I two बटे आर, ये आ जाएगा। देखिए यही मान आएगा ना, देखिए। ठीक है, अब देखिए इसी प्रकार देखिए हम, हम लिख लेंगे, इसी प्रकार एफ वन बटे एल करेंगे तो वो भी कितना आ जाएगा, mu naught upon four pi into two I one I two बटे आर. क्यों आएगा, देखिए लंबाई वही है, दूरी वही है, धारा वही है, जब सब चीज़ वही है तो वही बल आ जाएगा। मतलब हम सिंपल सा कह सकते हैं कि एफ बटे एल, ठीक है, एफ बटे एल बराबर कितना आ जाएगा, mu naught upon four pi into two I one I two बटे आर स्क्वायर. ये क्या हो जाएगा, लगने वाला बल आ जाएगा। देखिए चुंबकीय बल का ये सूत्र हो गया, हमको यही करना था। देखिए क्या करना था, देखिए दो तार हैं, पहले तार के कारण इस, इस पर जब चुंबकीय क्षेत्र बी का मान निकालेंगे, बी वन का मान, तो ये आएगा। अब चुंबकीय बल का क्या होता है, यह बराबर I L B sine theta, तो I two L B one sine theta आएगा। अब देखिए यहाँ सबका मान हम रख देंगे बी वन का मान, तो जो पहले तार के कारण जो दूसरे तार पे बल लगेगा वही दूसरे तार के कारण पहले पर भी बल लगेगा, दोनों बल बराबर होंगे। अब हमें इस बल की सहायता से इसका उपयोग करके हमें क्या करना है, एक एम्पियर की परिभाषा बताना है, एक एम्पियर का परिभाषा बताना है इसी के आधार पर। तो देखिए हम, हम क्या करेंगे, यदि, यदि हम क्या करेंगे, देखिए यदि L बराबर एक मीटर, R बराबर एक मीटर, ठीक है, I one बराबर आई टू बराबर एक एम्पियर, ठीक है, तब यह बराबर देखिए कितना आ जाएगा, देखिए आ जाएगा mu naught upon four pi into two is equal to into ten power minus seven newton, ठीक है, सेवन न्यूटन आ गया। तो मतलब देखिए हम इसका परिभाषा कैसे लिखेंगे कि निर्वात में एक मीटर की दूरी पर स्थित एक मीटर की स्थित तार के में वह धारा प्रवाहित होने पर, जितना धारा प्रवाहित होने पर कि उसके एक मीटर की लंबाई पर दो गुणे दस घाते माइनस सात न्यूटन का बल उत्पन्न होता है, तो उस, उसे हम क्या कहते हैं, एक एम्पियर। मतलब एक एम्पियर वह धारा है जो एक मीटर की दूरी पर स्थित दो तारों में प्रवाहित होने पर तार की प्रति एक मीटर की लंबाई पर इनके बीच दो गुणे दस घाते माइनस सात न्यूटन का बल उत्पन्न कर देती है। तो देखिए हम परिभाषा इसका क्या लिखेंगे, एक एम्पियर वह वैद्युत धारा है जो निर्वात में एक मीटर की दूरी पर की दूरी पर स्थित दो तारों में प्रवाहित होने पर प्रवाहित होने पर तार की तार की प्रति एक मीटर लंबाई पर लंबाई पर तारों के बीच दो गुणे दस घाते माइनस सात न्यूटन का बल उत्पन्न करती है। उत्पन्न करती है। ठीक है, मतलब एक एम्पियर वह वैद्युत धारा है जो निर्वात में एक मीटर की दूरी पर स्थित दो तारों में प्रवाहित होने पर तार की प्रति एक मीटर की लंबाई पर उनके बीच दो गुणे दस घाते माइनस सात न्यूटन का बल उत्पन्न करती है, तो वह धारा क्या होती है, एक एम्पियर होती है, एक एम्पियर कहलाती है। ठीक है, तो ये देखिए क्या था हमारा क्वेश्चन, देखिए था पहले तो हमको दो समांतर तारों के बीच लगने वाले बल का सूत्र स्थापित करना था और इस सूत्र का उपयोग करके हमें एक एम्पियर की परिभाषा बनानी थी। तो ये भी क्वेश्चन हो गया हमारा। ठीक है, अगला देखिए क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है देखिए, अगला देखिए क्वेश्चन है एम्पियर का परिपथी नियम लिखिए, इसकी सहायता से किसी धारावाही परिनालिका के केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात कीजिए। एम्पियर का हमको पहले परिपथी नियम लिखना है और इस नियम का उपयोग करके इसकी सहायता से धारावाही परिनालिका के केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र ज्ञात करना है। ठीक है, तो चलिए देखिए पहले तो हम देखिए एम्पियर का परिपथी नियम लिख लेते हैं। ठीक है, एम्पियर का परिपथी नियम देखिए, इस नियम के अनुसार, इस नियम के अनुसार के अनुसार किसी बंद पृष्ठ बंद पृष्ठ से बद्ध बद्ध चुंबकीय, किसी बंद पृष्ठ से बद्ध चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का रेखीय समाकलन, रेखीय समाकलन उसमें प्रवाहित धारा का म्यू नाट गुना होता है, म्यू नाट गुना होता है। ठीक है, मतलब देखिए जो रेखीय समाकलन रहेगा किसका, बी का डीएल के अनुसार जो रेखीय समाकलन रहेगा चुंबकीय क्षेत्र का, वो क्या होगा, म्यू नाट आई, धारा का क्या होगा, म्यू नाट गुना होता है। यही देखिए एम्पियर का परिपथी नियम है कि जो क्या है चुंबकीय क्षेत्र का रेखीय समाकलन है वो संपूर्ण धारा के म्यू नाट गुने के बराबर होता है। ठीक है, ठीक है, तो देखिए ये तो हो गया हमारा क्या कहते हैं एम्पियर का परिपथी नियम हो गया। ठीक है, नियम लिख दिया हमने। अब क्या करना है हमें, देखिए इसकी सहायता से, एम्पियर के परिपथी नियम की सहायता से किसी धारावाही परिनालिका के केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी है। ठीक है, केंद्र पर। तो इसके लिए देखिए ये हमने एक क्या कर दिया, देखिए ये एक देखिए क्या हमारा धारावाही परिनालिका है और इसके केंद्र पर ये देखिए रखा गया है ए बी सी डी एक परिनालिका है। ठीक है, तो इसमें देखिए यदि हम ए बी की लंबाई यक्स मान रहे हैं इसका, तो देखिए इसमें हम लिखेंगे कुंडली, पहले तो हम देखिए लिख देंगे एम्पियर के परिपथीय परिपथीय नियम से ए बी सी डी पर चुंबकीय क्षेत्र देखिए का समाकलन, समाकलन देखिए कितना आएगा। देखिए हम लोग देखिए बी है, बी इंटू डी एल करेंगे तो ये किसके बराबर आ जाएगा, देखिए ये देखिए आ जाएगा हमारा म्यू नॉट इंटू आई के बराबर। इसको समीकरण एक मान लीजिए, क्या मान लीजिए, समीकरण एक, ठीक है, समीकरण एक, एक मान लीजिए। अब देखिए इसके बाद हम क्या करेंगे, देखिए <clears throat> इसके बाद देखिए हम करेंगे परंतु ए बी सी डी के लिए, के लिए देखिए बी डॉट डी एल करेंगे तो ये देखिए हम अलग अलग कर सकते हैं। देखिए पहले हम क्या करेंगे, ए से बी तक, ए से क्या करेंगे देखिए बी तक के लिए देखिए हम बी डॉट डी एल करेंगे, ठीक है। फिर प्लस देखिए क्या करेंगे हम, बी से सी तक के लिए करेंगे बी डॉट डी एल, ठीक है। फिर देखिए हम प्लस क्या करेंगे, प्लस सी से डी तक के लिए बी डॉट डी एल, ठीक है। और फिर प्लस हम क्या करेंगे देखिए डी से ए तक के लिए क्या करेंगे बी डॉट डी एल, ठीक है। मतलब जितनी भुजा देखिए ये कुंडली है ए बी सी डी, चारों भुजा के लिए अलग अलग निकाल कर जोड़ देंगे तब भी वही आना चाहिए। चार तार इसमें देखिए, एक ये तार हो गया ए बी, एक ये तार, एक ये तार और ये तार, तो चारों के लिए हम अलग अलग मान निकाल कर जोड़ दे तब भी तो उतना ही आना चाहिए। तो देखिए इसमें हम क्या देखेंगे, देखिए इसमें हम देख रहे हैं और ये देख रहे हैं देखिए इसमें हम कि <clears throat> ये जो है देखिए बी सी और डी ए ये लंबवत हैं, ये क्या है देखिए परिनालिका के लंबवत हैं, तो इसमें ये क्या है परिनालिका के लंबवत हैं बी सी और डी ए, ठीक है। तो देखिए इसके लिए हम देखेंगे, देखिए हम लिखेंगे कि बी सी तथा डी ए परिनालिका, परिनालिका के लंबवत हैं, क्या है लंबवत हैं, परिनालिका के लंबवत हैं, ठीक है। बीसी तथा डीए परिनालिका के लंबवत हैं। अब जब ये लंबवत हैं तो देखिए इनके लंबवत हैं तो हम क्या करेंगे देखिए इसमें इस, तो इनका मान देखिए, अतः बी डी एल बराबर क्या रहता है देखिए B D L cos theta होगा, तो कास थीटा बराबर कितना जाएगा देखिए B D L cos 90 बराबर जीरो, तो इन दोनों का मान तो जीरो हो गया, ठीक है। देखिए इसका किसका किसका मान देखिए बी सी, देखिए ये बी सी और ये क्या कहते हैं डी ए, इन दोनों का मान क्या हो गया जीरो हो गया, ठीक है। तो हम लिख देंगे तब देखिए बी डी एल कहाँ से कहाँ तक देखिए बी से सी, और क्या कर सकते हैं हम देखिए बी इंटू डी एल ये कहाँ से कहाँ तक है देखिए डी से ए, ये दोनों क्या आ जाएंगे जीरो, क्योंकि ये दोनों क्या लंबवत हैं, तथा भुजा सी डी बहुत दूर है, अतः वहां पर बी का मान, चुंबकीय क्षेत्र बी का मान शून्य होगा। तब देखिए कितना जगह बी डी एल जो किसके साथ है देखिए हमारा हमारा सी से डी तक, ये भी क्या हो जाएगा जीरो। देखिए तीन मान जीरो आ गए, ये दोनों लंबवत है जीरो आ गए और ये बहुत दूर है जीरो आ गया, बचा केवल ये। अतः अतः बी डी एल बराबर कितना आ जाएगा देखिए ए से B B into D L, ठीक है। यदि ए बी बराबर यक्स हो तब बी इंटू डी एल बराबर क्या हो जाएगा बी एक्स, क्योंकि देखिए हम ए बी की लंबाई क्या मान लिए यक्स मान लिए, तो डी एल का समाकलन क्या आएगा ए बी की लंबाई आएगी, और ए बी की लंबाई हम क्या मान लिए हैं यक्स मान लिए हैं, क्या मान लिए हैं यक्स। तो देखिए जब यक्स मान लिए हैं तो इसको समीकरण दो कर देंगे हम, और ये जो हम लिखे थे देखिए इससे क्या कहते हैं एम्पियर के परिपथी नियम से, ये समीकरण एक है, ठीक है। तो हम दोनों को देखिए समीकरण एक और दो से देखेंगे तो म्यू नॉट आई बराबर क्या हो, हो जाएगा देखिए बी एक्स। तो हम लिखेंगे समीकरण एक व दो से <clears throat> mu naught I is equal B X, ठीक है। अब हम क्या देखेंगे देखिए यदि प्रति एकांक लंबाई में यन फेरे यन फेरे हों तो फेरों की संख्या, फेरों की संख्या यन यक्स होगी तथा धारा का मान क्या आएगा, धारा का मान कितना आएगा, देखिए यन यक्स आई आएगा, यन यक्स आई होगा। ठीक है, तो हम देखिए क्या कर देंगे, अतः बी एक्स बराबर हम क्या लिख देंगे, mu naught N x I, तो यक्स से यक्स कट जाएगा, बी बराबर क्या हो जाएगा, mu naught N I, mu naught N I आ जाएगा। ठीक है, तो ये देखिए ये क्या हो गया आपका चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता हो गया, वो भी धारावाही परिनालिका के कारण, धारावाही परिनालिका के कारण चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता हो गया। ठीक है, तो ये देखिए ये भी क्वेश्चन हो गया। इसमें देखिए हम ये मान लिए हैं कि जब बाकी तीन तो क्या हो जाएंगे, जीरो बचेगा केवल ए बी वाला। अब एक ए बी की लंबाई हम यक्स मान लिए तो ये हो जाएगा बी एक्स। अब यदि प्रति एकांक लंबाई में एन फेरे हैं और लंबाई कितनी यक्स है तो कुल फेरों की संख्या एन यक्स होगा, तो धारा उसमें सबका क्या करेंगे, जोड़ देंगे, एन यक्स आई होगा, बस ये रख देंगे मान। तो ये हो गया हमारा। देखिए अब देखिए ये तीसरा क्वेश्चन हो गया। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है हमारा, अगला क्वेश्चन देखिए है कि एक समान चुंबकीय क्षेत्र में धारावाही लूप लटकाया गया है, इस लूप पर लगने वाले बल युग्म के आघूर्ण का सूत्र ज्ञात कीजिए। देखिए ये एक समान चुंबकीय क्षेत्र है बी, और इसमें देखिए ये एक लूप है, कौन सा है, ए बी सी डी लटकाया गया है। ठीक है, ए बी सी डी लटकाया गया है। तो हमें क्या करना है, देखिए इस लूप पर लगने वाले बल युग्म आघूर्ण का सूत्र बनाना है या प्राप्त करना है, कितना होगा बल युग्म आघूर्ण का सूत्र कितना आएगा। तो देखिए इसमें हम क्या करेंगे, माना चुंबकीय क्षेत्र, चुंबकीय क्षेत्र बी में ए बी सी डी एक धारावाही लूप लटकाया गया है। क्या किया गया है, देखिए लटकाया गया है। अब देखिए, देखिए इसके भुजा ए डी तथा बी सी पर एफ थ्री तथा एफ फोर बल बराबर परंतु विपरीत होंगे। ठीक है, देखिए ये एफ थ्री और एफ फोर बल बराबर होंगे और विपरीत होंगे तथा इनकी क्रिया रेखा, ठीक है, तथा इनकी क्रिया रेखा की क्रिया रेखा भी समान होगी। अतः इनका युग्म युग्म शून्य होगा। इनका युग्म क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा। ठीक है, शून्य। परंतु देखिए ये जो बल है, देखिए एफ वन और एफ टू ये दोनों क्या है, बराबर हैं, विपरीत है, इनकी क्रिया रेखा क्या है, अलग अलग है। ठीक है, ए बी तथा सी डी पर बल एफ वन तथा एफ टू कार्य करते हैं करते हैं। ये बल बराबर व विपरीत हैं, विपरीत होंगे, परंतु इनकी क्रिया रेखा क्रिया रेखा अलग होगी। ठीक है, इनकी क्रिया रेखा क्या होगी, अलग होगी। ठीक है, तो देखिए हम कह रहे हैं कि जब इन पर एफ वन एफ टू बल कार्य कर रहे हैं और दोनों बराबर हैं, विपरीत है, लेकिन इसकी क्रिया रेखा क्या होगी, अलग अलग होगी। और देखिए यदि हम कह दें, यदि ए बी बराबर क्या है, ए बी बराबर सी डी बराबर यल हो, ठीक है, हो, तथा एफ वन बराबर एफ टू, ठीक है, एफ वन बराबर माइनस एफ टू बराबर I L B हो। यही क्वेश्चन यही रहेगा ना, देखिए बल का मान यही रहेगा I L B हो। तो तो देखिए इसको हम न्यू तरीके से जब बनाएँगे तो ऐसे दिखेगा। देखिए ये देखिए इसकी लंबाई क्या है, देखिए कितना है, देखिए बी है, ठीक है, इसकी लंबाई कितना हम हम रखें, देखिए ये देखिए, और ये भी लिख दीजिए, देखिए तथा बी सी और बी सी बराबर बी सी बराबर कौन सा है, देखिए बी सी बराबर ए डी बराबर बी हो, ठीक है। तो देखिए जब हम इसको बी रखेंगे तो ये बल जो एफ वन यहाँ लगेगा एफ टू यहाँ, तो बीच की दूरी कितना होगी, बी होगी। तो देखिए यही है ना, बीच की दूरी क्या है, बी है, और देखिए एफ वन यहाँ बल लग रहा है, एफ टू यहाँ लग रहा है, दोनों विपरीत दिशा में, तो इसके बीच का जो लंबवत दूरी रहेगा वो लंबवत दूरी क्या होगी, बी साइन थीटा होगी, ठीक है। तब देखिए तब एफ वन और एफ टू के बीच लंबवत दूरी, लंबवत दूरी बी साइन थीटा होगी, ठीक है। अब देखिए बल युग्म आघूर्ण जो होता है, बल युग्म आघूर्ण बराबर क्या होता है, किसी एक बल का परिमाण गुणे बल के बीच की लंबवत दूरी, ठीक है। तो देखिए बल युग्म आघूर्ण को हम टाउ से दिखाते हैं, टाउ बराबर देखिए कितना आ जाएगा, कोई एक बल ले लेंगे हम I L B, ठीक है, और इंटू क्या आ जाएगा बी साइन थीटा, ठीक है। अब हम क्या इसी में देखिए देखेंगे एल इंटू बी बराबर क्या हो जाएगा, देखिए एल इंटू बी बराबर आ जाएगा हमारा, क्या आ जाएगा देखिए एल इंटू बी बराबर चुंबकीय क्षेत्र है ना, तो ये किसके बराबर आ जाएगा, ए के बराबर आ जाएगा। किसके? ए के बराबर। क्षेत्रफल, क्षेत्रफल लंबाई गुणे चौड़ाई क्या आ जाएगा? क्षेत्रफल। तो देखिए टाउ बराबर क्या आ जाएगा? आई ए बी साइन थीटा। क्या आ जाएगा? I A B sine theta. ठीक है, अब देखिए यदि, यदि फेरों की संख्या, फेरों की संख्या एन हो तो टाउ बराबर N I A B sine theta होगा। ठीक है, देखिए जो बल युग्म आघूर्ण होता है दोनों बलों में से किसी एक बल के परिमाण और इनके बीच के लंबवत दूरी के गुणनफल के बराबर होता है। जैसे ही गुणा करें देखिए L into B, L into B क्या हो जाएगा? क्षेत्रफल, लंबाई गुणे चौड़ाई क्षेत्रफल, ए रख देंगे यहाँ। अब ये तो एक फेरे के लिए यदि कुंडली में कुल फेरों की संख्या एन हो तो एन का गुणा कर देंगे। ठीक है, तो ये देखिए चैप्टर नंबर फोर से इंपॉर्टेंट जो थे दीर्घ उत्तरी प्रश्न थे। ठीक है, इंपॉर्टेंट दीर्घ उत्तरी प्रश्न अभी आप लोगों के लिए क्या लेकर आएंगे, देखिए नेक्स्ट क्लास में लेकर आएंगे। चैप्टर नंबर वन से लेकर चैप्टर नंबर फोर तक जितने भी पच्चीस महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव प्रश्न हैं वो लेकर आएंगे। ठीक है, तो आप लोग उसके लिए तैयार रहिए। और सभी लोग जितने लोग चैनल को लाइक नहीं किए, सब्सक्राइब नहीं किए, सब्सक्राइब कर ले, लाइक कर ले, जिससे कि हमारे आने वाले जो नए क्लास के आपके हैं लिंक आपको उसको पहले ही उसका सूचना मिल जाए। बेल आइकन को ऑन कर दीजिए। ठीक है, और जिनको भी दो हज़ार चौबीस के बोर्ड एग्जाम में एग्जाम में बैठना है और तैयारी अच्छे से करनी है, अभी तैयारी कुछ नहीं की है, वो बिल्कुल इधर उधर समय न गंवाएं। शिखर बैच टू पॉइंट ओ में आप जल्दी से जुड़ जाइए। ठीक है, चलिए तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए सभी को बाय।